दोस्तों, पैरामेडिकल्स की वैकेंसी आ गई हैं, जिसमें नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड की वैकेंसी हैं, जिसमें आप देख सकते हैं, जिसमें जो वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी वो वैकेंसी हैं जैसे आपको नर्स की हैं जो पैरामेडिकल के स्टूडेंट हैं, pharmacist की वैकेंसी देखने को मिलेगी, लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी देखने को मिलेगी, X-ray टेक्नीशियन की वैकेंसी है, इसी में जो है स्टोर असिस्टेंट की वैकेंसी आपको देखने को मिलेंगी, लोको अटेंडेंट की जो होगी वो वैकेंसी आपको देखने में, और अदर जो है इंजीनियरिंग की वैकेंसी वगैरह हैं जो काफ़ी वैकेंसी हैं इसमें आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आप जल्दी से अप्लाई कर सकते हैं इनको। इसकी जो लास्ट डेट है वो आपको आठ और आठ नवंबर को है लास्ट अपडेट इसकी जो है इसकी लास्ट डेट है। और जो इसमें आपको जो अप्लाई करने की एज लिमिट है वो अठारह से तीस ईयर्स के जो स्टूडेंट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है आपको तीन सौ छत्तीस वैकेंसी इसमें मिलेंगी टोटल वैकेंसी, जिसमें आपको नर्स की वैकेंसी जो है वो हंड्रेड टेन वैकेंसी है और pharmacist की वैकेंसी भी आपको टेन देखने को मिलेगी, लैब टेक्नीशियन की चार वैकेंसी देखने को मिलेगी, एक्स X-ray की दो वैकेंसी देखने को मिलेंगी। ऐसे ही कई वैकेंसियाँ जो है आप इस, इसमें फिल कर सकते हैं। अदर वैकेंसी आप देख सकते हैं, जैसे आप अटेंडेंट ग्रेड फर्स्ट की वैकेंसी है, इसमें अटेंडेंट जीआई की हैं, अटेंडेंट जीआर की हैं और काफ़ी अटेंडेंट इलेक्ट्रीशियन हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन की हैं, लोको अटेंडेंट की हैं, ओटी टेक्नीशियन की इसमें चार वैकेंसी आप तीन वैकेंसी आपको देखने मिलेंगी। अल्टरनेट इलेक्ट्रीशियंस की, इंस्ट्रूमेंटेशन की, मैकेनिक इंजीनियर की हैं, मैकेनिस्ट की हैं। तो इसमें आपको काफ़ी वैकेंसियाँ देखने को मिलेगी नेशनल फर्टिलाइजर्स की। दोस्तों ये इसकी हम नोटिस की बात करें तो इसमें नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड के एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो फाइव जो है दो हज़ार चौबीस की vacancy, non executive in N F L दो हज़ार चौबीस की वैकेंसी है, जिसमें आप देख सकते हैं जो वैकेंसी है इसमें है पोजीशन जो टेबल वन की है, जो vacancy junior engineer assistant grade instrumentation की हैं, जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट की हैं, इसमें जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट की हैं, तो इसमें आप काफ़ी वैकेंसी देखने को मिल सकते हैं। स्टोर असिस्टेंट है, लोको अटेंडेंट है, नर्स की वैकेंसी जिसकी सैलरी जो है तेईस हज़ार से छप्पन हज़ार पाँच सौ सैलरी हो सकती है इसकी। जो pharmacist की जो सैलरी है इसमें आपको देखने को मिल सकती है, जिसमें तो ये तेईस हज़ार से छप्पन हज़ार वैकेंसी हो, होगी। ऐसे अटेंडेंट की आप देख सकते हैं, ओटी टेक्नीशियंस की वैकेंसियाँ जो हैं, अब जैसे आप अगर देखेंगे कहाँ कहाँ कितनी वैकेंसियाँ हैं तो टेबल नंबर जो वन की वैकेंसी है, पोजीशन नंबर वन वैकेंसी जो आप देख सकते हैं तो नानगल यूनिट की है ये वैकेंसी। अदर वैकेंसी आप देख सकते हैं ऐसे ही जो है यूनिट भटिंडा यूनिट की वैकेंसी है, जिसमें आपको ये सब सारी वैकेंसियाँ देखने को मिलेंगी। स्टोर असिस्टेंट है, नर्स है, pharmacist की वैकेंसी है, ये आप देख सकते हैं। नोटिस को डाउनलोड कर, लैब टेक्नीशियन, X-ray टेक्नीशियन, ये सारी वैकेंसियाँ जो है अदर अदर यूनिट की हैं। जैसे पानीपत यूनिट में वैकेंसियाँ हैं, आप ये सब देख सकते हैं, लैब टेक्नीशियन, x-ray, अकाउंट्स, ये काफ़ी वैकेंसी आपको देखने को इसमें मिलेंगी। ओटी टेक्नीशियन है, लोको हैं, ये विजयपुर यूनिट की वैकेंसियाँ हैं, तो काफ़ी जो है इसमें वैकेंसियाँ आपको देखने को मिलेंगी दोस्तों। आप इसका नोटिस डाउनलोड करके आप इसको देख सकते हैं। अगर हम इसके मिनिमम एलिजिबिलिटी की बात करें तो इसमें हम जो पैरामेडिकल्स के जो कोर्स देखेंगे उसमें आप देखने को मिलेंगे, जैसे लैब असिस्टेंट की जो मिनिमम 18 से 30 साल की एज होनी चाहिए, full time regular graduate in science के साथ होना चाहिए या कॉमर्स आर्ट्स विथ मिनिमम 50% के साथ में कोई भी आप ग्रेजुएशन डिग्री आपको आपके पास होनी चाहिए। लोको अटेंडेंट के मिनिमम अठारह से तीस साल होनी चाहिए। नर्स के लिए मिनिमम अठारह से तीस साल एज होनी चाहिए। हायर सेकेंडरी साइंस के साथ होना चाहिए with full time regular diploma, जैसे जनरल Nursing का होता है, मिडवाइफरी का होता है या बीएससी Nursing वगैरह जैसे है, तो 50% के साथ आप पास होने चाहिए। इसमें pharmacist के ऐसे हैं जो आपका हायर साइंस के साथ टेन प्लस टू होना चाहिए और रेगुलर डिप्लोमा इन Pharmacy होना चाहिए या Bpharma हो आपके पास, तो वो कैंडिडेट आप अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम 50% आपके पास नंबर होने चाहिए। लैब टेक्नीशियन के ऐसे है तो higher secondary ten plus two science होना चाहिए रेगुलर, और साथ में लैब टेक्नोलॉजी का डिप्लोमा होना चाहिए जो 50% होना चाहिए, या बीएससी Medical लैब टेक्नोलॉजी आपके पास डिग्री होनी चाहिए, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं इसको। X-ray टेक्नीशियन उसके लिए भी टेन प्लस टू साइंस के साथ में डिप्लोमा X-ray होना चाहिए, जो X-ray का डिप्लोमा होता है, या तो रेडियोग्राफी का होना चाहिए या department of condition mass BSc या तो रेडियोग्राफी से होती है, Medical टेक्नोलॉजी X-ray से होती है, तो वो आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए 50% के साथ में। तो दोस्तों आपके पास ये ये सारे डॉक्यूमेंट आपके पास एलिजिबल हैं तो आप इसको भर सकते हैं। ओटी टेक्नीशियन है जो हायर सेकेंडरी ओटी टेक्नीशियन का डिप्लोमा होता है या तो बैचलर डिग्री आपके पास हो तो, या biology with minimum year certificate course in operation theatre technician का जो सर्टिफिकेट होता है वो आपके पास होना चाहिए, तो वो लोग इसको भर सकते हैं। दोस्तों अगर कट ऑफ की बात करें जो बनेगी इसकी, तो जो है मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस को देखते हुए जो है and remaining unchange respect any reason whatever, मतलब चेंज किया जा सकता है। एज लिमिट आपने देख ही ली है इसमें, तो जो तो ये आपको सारी, तो दोस्तों आप ये सब नोटिस डाउनलोड करके आप इसको जल्दी से जल्दी भर सकते हैं, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। धन्यवाद दोस्तों।